सशान सिंग राजपूत की मौद के बाद कई तरह के सवाल उठे, खुदकुशी को लेकर शक जाहर किया जाने लगा और साथी साथ बड़े स्टार्प के खिलाफ लोगों का गुसा भी सामने आया इसी की एक बांगी देखने को मिले जब सडक 2 का ट्रेलर रिलीज हुआ जिसे एतिहासिक दिसलाइक मिले अब सोशल मीडिया पर एक नया दावा किया जा रहा है एक तस्वीर वाइरल हो रही है जिसमें दिपिका पादुकोन रणवीर सिंग के साथ कुछ और लोग भी मौजूद है और दावा ये किया जा रहा है कि उस पार्टी में ली गई उस तस्वीर में अंडर वर्ल्ड डाउन दाउद इब्राहिम भी मौजूद है फेस्बुक पर एक तस्वीर वाइरल हो रही है जिसमें दिपिका पादुकोन उनके पती अभिनेता रणवीर सिंग सर्शान्थ के दोस्त और फिल्मकार संदीप एस सिंग और दो अन्रे लोग दिख रहे हैं ये सबी एक टेबल के चारों तरफ बैठे दिख रहे हैं जिस पर खाने पीने की चीजे भी रखी है दावा किया जा रहा है कि इनमें से एक व्यक्ती भगोडा अंडर वर्ल्ड डॉन दाउद इब्राहिम है दावद इब्राहिम भारत से भागा हुआ है और ये भी दावा किया गया है कि वो पाकिस्तान में था तो ऐसे मेर दाउद कब पाकिस्तान से भारत आया या कभी अभी नेता भारत से पाकिस्तान गई यह भी इक सवाल उठा था नहाजना हमने सारी सच्चाई को जानने के लिए इसकी परतार की इंडे डिडे के एंडे फेक न्यूज वारूम ने पाया कि वाइरल तस्वीर में जिस व्यक्ती को गोल घेरों में दिखाया जा रहा है वो दाउद इबराहिम नहीं बलकि प्रोडक्शन डेजाइनर और आर्ट डिरेक्टर वासिक खान है रिवर्स सर्च की मदद से हमें कुछ न्यूज वेबसाइट पर वाइरल तस्वीर का अन्क्रॉप्ट वर्जिन मिला जिससे पता चलता है कि उस टेबल पर पिल्म डिरेक्टर संजा लीला भनसाली भी मौजूद थे कुल मिलागर परताल से यह चीज तो साफ हो गई कि जो दावे सोशल मीडिया पर किये जा रहे थे वो सरासर गलत है क्योंकि दिपिका और रणबीर के साथ उस पार्टी टेबल पर दाओ दिबराहिम मौजूद नहीं था जो दावे हैं वो सरासर गलत है